इन बातों के बाद यीशु ने अपने आपको तिबिरियास जील के किनारे चेलों पर प्रगट किया और इस रीती से प्रगट किया शमौन पत्रस और थोमा जो दिदुमुस कहलाता है और गलील के काना नगर का नतनियल और जबदी के पुत्र और उसके चेलों में से दो और जन एकठे थे शमौन पत्रस ने उनसे कहा मैं मचली पकड़ने जा रहा हूँ हम भी तेरे साथ चलते हैं चेलों ने उससे कहा तो वे निकल कर नाव पर चड़े परन्तूस रात उन्होंने कुछ न पकड़ा भोर होते ही येशु किनारे पर आखड़ा हुआ तो भी चेलों ने नहीं पहचाना कि ये येशु है हे जवानों क्या तुमने कुछ नहीं पकड़ा है कुछ भी नहीं नाव की दाहिनी और जाल डालोगे तो कुछ पकड़ पाओगे तब उन्होंने जाल डाला और अब मचलियों की बहुतायद के कारण उसे खीच ना सके वो चेला जो येशु का प्रिय था उसने पत्रस से कहा ये तो प्रभू है शमोन पत्रस ने ये सुनकर कि वो प्रभू है कमर में अंगरखा कस लिया क्यूंकि उसने अपने कपड़े उतारे थे और जीन में कूट पड़ा परन्तु दूसरे चेले डोंगी पर मचलियों से भरा हुआ जाल खीचते हुए आए क्यूंकि वे किनारे से अधिक दूर नहीं पर कोई 200 हाथ पर थे जब वे किनारे पर उत्रे तो उन्होंने कोईले की आग और उस पर मचली रखी हुई और रोटी देखी जो मचलिया अभी तुमने पकड़ी है उन्हें से कुछ लाओ तो शमोन पत्रस ने डोंगी पर चड़कर एक सो तिरपन बड़ी मचलियों से भरा हुआ जाल किनारे पर खीचा और इतनी मचलियां होने पर भी जाल न भटा आओ भोजन करो चेलों मेंसे किसी को साहस न हुआ कि उससे पूछे तो कौन है क्यूंकि वे जानते थे कि ये प्रभू ही है यीशू आया और रोटी लेकर उन्हें दी और वैसे ही मचली भी ये तीसरी बार है कि यीशू मरे हुओं मेंसे जी उठने के बाद चेलों को दिखाई दिया